Friends, welcome to Gyan campus. aapke apne youtube channel Gyan CAMPUS में आपका स्वागत है। आज हम इस video lecture में electrical fourth semester energy conservation के बारे में पढ़ेंगे। और इसमें जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये हम नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं, energy efficiency in electrical utilisation. तो आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, यहाँ पे पंप टॉपिक हमारा है। इसमें तो इस लेक्चर में हम पंप और उसके यूजेस के बारे में पढ़ेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में हम classification और उसके बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो जाए, इस लेक्चर में हम पंप और इसके यूजेस पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख पा रहे हैं आप पंप, पंप क्या होता है? तो पंप, पंप वह द्रवित युक्ति है, पंप वह द्रवित युक्ति है जो विभिन्न प्रकार के द्रवों को उठाने, खींचने एवं गतिमान करने के लिए प्रयोग की जाती है। पंप का कार्य करने के लिए किसी बाह्यतम सोर्स की, बाह्यतम सोर्स वो मोटर हो सकता है, से ऊर्जा दी जाती है। तो आइए जानते हैं, ये तो हो गया पंप। पंप को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन से? सक्शन, द्रव पर किया गया कार्य करने वाला भाग, डिलीवरी जिसे प्रदाय बोलते हैं। आइए इसका डायग्राम देख लेते हैं। तो ये है पंप का डायग्राम। तो ये देखिए, ये है डिलीवरी, डिलीवरी वाला भाग, ये है सक्शन वाला भाग, ये द्रव पर क्रिया करने वाला भाग, जो कि हमने पंप के तीन भाग है ना, और ये है प्राइम मूवर मोटर, जो तब हम समझा देते हैं। ये हमारा पंप है और ये प्राइम मूवर, यहाँ से प्राइम पंप को एनर्जी दी जाती है, पंप को मैकेनिकल एनर्जी दी जाती है, जिससे ये सक्शन पाइप एक्टिवेट हो जाता है और ये पा, पानी को ऊपर खींचना शुरू कर देता है हाई प्रेशर से। और ये यहाँ पे द्रव पर, यहाँ पे पानी इकट्ठा शुरू हो, होने लगता है। जब यहाँ पानी इकट्ठा हो जाता है तो यहाँ से पानी फिर हाई प्रेशर में ऊपर की तरफ डिलीवरी वाले सेक्शन की से बाहर निकल जाता है। यही पंप का क्रिया है, दाब। तो यही पंप का कार्य है। तो देख लीजिए डायग्राम, आपको बनाना है तो बना लीजिएगा स्क्रीनशॉट लेके, देख सकते हैं। ये वायुमंडलीय दाब होता है यहाँ पे और ये जल। आइए अब आगे बढ़ते हैं। working, working जान लेते हैं इसके, भाई एग्जाम में लिखना भी तो होगा। तो working क्या होती है? पंप में मुख्यतः चार प्रकार की क्रिया होती है। पहला, किसी प्राइम मूवर द्वारा पंप को यांत्रिक ऊर्जा प्रदान की जाती है, जिससे पंप की क्रिया करने वाले भाग गतिशील होती है। ठीक। दूसरा कार्य चूषण यानी सक्शन का होता है, जहां मैकेनिकल एनर्जी प्राप्त किया, प्राप्त क्रिया करने वाला भाग द्रव पर वायुमंडलीय दाब के विरुद्ध कार्य करता है और निर्वात उत्पन्न करता है, जिससे द्रव सक्शन पाइप में ऊपर उठना प्रारंभ होता है, प्रारंभ करती है। तीसरा कार्य क्या है?
तीसरा कार्य मैकेनिकल एनर्जी प्राप्त किए गए द्रव पर कार्य करने वाले भाग का होता है, जो इस द्रव को उच्च दाब से डिलीवरी सेक्शन की तरफ ढकेलने का कार्य करता है, जैसा कि हमने बताया था। चौथा कार्य डिलीवरी सेक्शन का होता है, जो उच्च दाब वाले द्रव को बाहर निकालता है और पुनः बाहर निकले द्रव दाब का दाब सामान्य हो जाता है। अब आइए इसके देख लेते हैं यूजेस ऑफ पंप। तो पंप का यूज़ भी तो कहीं करते हैं, कहाँ करते हैं देख लेते हैं। यूजेस ऑफ पंप, पंपों का उपयोग निम्न कार्य के लिए किया जाता है। पहला, सिंचाई के लिए, द्रव चालित मशीनों में, डीजल इंजन में, इंजीनियरिंग कार्य में, औद्योगिक कार्य में, परिवहन के क्षेत्र में, घरेलू कार्य में, प्रयोगशालाओं में। आइए अब देख लेते हैं classification of pump. पंपों का वर्गीकरण कितना देख लेते हैं। पंप दो प्रकार के होते हैं, positive displacement pump, dynamic pump. Positive displacement क्या होता है? पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट दो प्रकार के होते हैं, reciprocating pump जिसे हिंदी में बोलते हैं प्रत्यागामी पंप, रोटरी पंप जिसे घूर्णन पंप भी बोलते हैं, और ये डायनेमिक पंप। ये दो प्रकार के होते हैं, ये भी सेंट्रीफ्यूगल पंप और प्रोपेलर पंप। तो इसमें, इसमें हम इसमें सिर्फ हम दो ही पंप के बारे में पढ़ें, रेसिप्रोकेटिंग और सेंट्रीफ्यूगल पंप। ठीक है, तो reciprocating pump, चलिए आपको इसी वीडियो में बता देते हैं क्या होता है reciprocating pump. तो इसका कंस्ट्रक्शन आइए देख लेते हैं, जो कि एग्जाम में पूछा जाएगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये reciprocating pump का डायग्राम है। तो आपको समझा दें, ये हमारा सिलेंडर होता है ये भाग, और ये हमारा पहला वाल्व होता है डिलीवरी वाल्व, ये दूसरा हमारा सक्शन वाल्व होता है। इस भाग को हम कहते हैं कनेक्टिंग रॉड और इसे क्रैंक बोलते हैं। ये प्राइम मूवर होता है हमारा, और ये पिस्टन रॉड होती है। तो जब यहाँ से ये क्रैंक घूमती है कनेक्टिंग रॉड से और ये पिस्टन रॉड को घुमाती है, तो ये जो हमारा पिस्टन है ये आगे बढ़ता है, और ये जब भाग ये क्लोज होता है तो हमारा सक्शन वाल्व खुल जाता है, और जिससे निम्न दाब से जल ऊपर चढ़ना शुरू हो जाता है और यहाँ पे इकट्ठा होने लगता है। और जब ये क्रैंक पिस्टन पीछे जाती है, जब ये हमारा पिस्टन पीछे जाएगा तो ये हमारा सक्शन वाल्व जो है बंद हो जाता है और डिलीवरी वाल्व खुल जाता है, और हाई प्रेशर के साथ जल हमारा वाटर बाहर निकल जाता है डिलीवरी पाइप के ज़रिए। बस इतना ही है इसका। तो आप इसे देख लीजिए अच्छे से और समझ लीजिए, अब बना लीजिएगा। तो आइए अब आप इसका working देख लेते हैं। Working क्या होता है? तो working, reciprocating pump के द्रव पर क्रिया करने वाला भाग एक पिस्टन युक्त सिलेंडर होता है। प्राइम मूवर के रूप में मोटर होता है जिसका कनेक्शन क्रैंक एवं कनेक्टिंग रॉड की सहायता से पिस्टन रॉड में होता है। इसका working दो भागों में बांटा गया है। इस पंप, इस पंप में लगे दोनों वाल्व वन वे होते हैं, यानी एक तरफा होते हैं, एक ही तरफ लगे होते हैं। ये देखिए दोनों वाल्व एक ही तरफ लगे हैं ना, ऊपर की तरफ देख लीजिए।
ठीक, तो जो आगे देखते हैं, जब पिस्टन वाल्व की ओर गति करता है तो उस समय सक्शन वाल्व बंद होता है और द्रव पर उच्च दाब लगने लगता है, लगने से डिलीवरी वाल्व ओपन हो जाता है, जैसा कि हमने बताया था, और डिलीवरी पाइप से होता हुआ आगे चला जाता है। दूसरा भाग, जब पिस्टन वाल्व की तरफ से पीछे हटता है तो डिलीवरी वाल्व क्लोज हो जाता है तथा सक्शन वाल्व ओपन हो जाता है तथा सक्शन पाइप में निम्न दाब में होने से द्रव सक्शन पाइप में भरने लगता है और द्रव सिलेंडर में जमा हो जाता है। और जब पिस्टन द्वारा वाल्व की तरफ आता है तो उस स्थिति में सक्शन वाल्व क्लोज हो जाता है तथा डिलीवरी वाल्व ओपन होता है और द्रव डिलीवरी पाइप में चला जाता है। बस यही कार्य है। डिलीवरी पाइप यानी बाहर निकल जाता है, जैसा कि आपने देखा था। तब इसके यूजेस देख लेते हैं। Uses of reciprocating pump. Uses कहाँ होता है? इस पंप का उपयोग बॉयलर में पानी भेजने तथा तेल के लिए, तेल के लिए मतलब तेल भेजने के लिए भी किया जाता है। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो बहुत लंबी हो गई। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे फ्रेंड्स सेंट्रीफ्यूगल पंप। इस वीडियो में इतना ही। सेंट्रीफ्यूगल पंप नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो गई। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर लेना। अगर ये नोट, इसके नोट्स चाहिए तो आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे। तो और भी टॉपिक पर वीडियो पाने के लिए कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अपने दो वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।